Android Folder जी हाँ दोस्तों अगर आप एक Android यूजर हैं तो आपको पता होना चाहिए का Android फोल्डर क्या है आपको इंटर्नल विमोरी हो या SD काट हो आपको Android के नाम से एक फोल्डर जरू दीख जाता है तो आज का इस वीडियो में मैं हिमान्शू आपका श्वागत करता हूँ अपने चैनल टेक फीट पर और दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे के Android फोल्डर क्या होता है और इसमें क्या-क्या जनकारी की चीज़ें होती है तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को सुरू करते है और हाँ दोस्तों लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें तो चलिए दोस्तों आज हम लोग सीखते हैं के Android फोल्डर का क्या होता है Android फोन में तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग अपने फाइल मेनेजर या फाइल मेन्यू को ओपन कर लेंगे और उसके आपको दिख रहा होगा Android के नाम से एक फोल्डर बना हुआ तो दोस्तों इसी फोल्डर का आपके फोन में क्या काम होता है तो चलिए जानते हैं लोग Android फोल्डर को ओपन करते हैं देखिए और यहां पर आपको बहुत सारे फोल्डर दिख जाएंगे और यहां पर डाटा क आपको ओपन करना है डाटा को ओपन करते हैं यहां पर देखिए आपके फोन में जितने भी अप्लिकेशन होंगे उनके नाम से एक एक फोल्डर आपको मिल जाएंगे यहां दोस्तों यहां पर आपको देख सकते हैं ध्यान से देखिए आप लोग कि हमारे फोन में जितने व Intelligence उसके सारे के सारे यहां पर आपके एक नाम से फोल्ड करना चाहिए्ट सब्सक्राइब चयांगे जैसे ग्जांपल के तब मैं आपको दिखा देता ढूं दोस्तों देखिए हम लोग नीचे स्क्रोल डाउन करके नीचे आएंगे और यूटूब का फोल्डर है कहां चले दोस्तों यह रहा यूटूब का फोल्डर यहां पर आपको देख रहा हूंगे Google Android Don't YouTube सब्से लास्त में देखिए यूटूब लिखा हुआ है दोस्तों इसको उपन कर लेते हैं इसको उपन करने का देखिए यहां पर लिख रहा है । और यहां पर एक दिखा रहा है यानि कहीं कोई और यहां पर सपोस्पोस की जिए कि मैं इस फोल्डर को डिलीट कर देत लुट कर दूँगा तो वहाँ से जो मैंने offline वीडियो डाउनलोड किया है वह भी डिलीट हो जाएगा दोस्तों इसी के वज़ा से हम लोगों को कभी यह जो फोल्डर होता है एक और काम होता है वो काम यह होता है कि हम लोग किसी वीडियो को फोल्डर में hide कर सकते हैं और दोस तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर मैं इस वीडियो को select कर ले रहा हूँ, यहां से इसको मैं cut कर देता हूँ, और cut करने के बाद से हम लोग आ जांगे Android फोल्डर में, Android फोल्डर को open करेंगे दोस्तों, फिर data open करेंगे और paste कर देते हैं, हम लोग, चलिए यूटूब में पेस्ट कर देता हूं दोस्तों यह अखिल वाला जो वीडियो था मेरा जिसको मैंने सेलेक्ट किया था वह इसमें पेस्ट हो गया दोस्तों अब हम लोग बैक आते हैं त्यान दीजेगा दोस्तों मैंने शेयरिट से डाउनलोड किया था इसलिए हम लोग में खोल लेते हैं अनिकि ओपन कर लेता है में एक्सप्लेयर और फिर इंटर्नल में जाते हैं इंटर्नल के बाद सेयरिट सेयरिट के बाद से बीडियो और इसको एक बार रिफ्रेस्ट कर देता हूं और देखें यहां पर अखिल के नाम से आपको कोई भी वीडियो नहीं दीखेगा दोस्तों कि यहां पर आपको अखिल के नाम से कोई भी वीडियो नहीं दीखेगा दोस्तों क्योंकि वह सबसे उपर ही रहता है और दिखें दोस्तों यहां से वह वीडियो के लिए भी काम देता है दोस्तों तो आज को आपका वीडियो कैसा लगा कमेंट करना ना भूलिएगा दोस्तों और जिया दोस्तों अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें थांकि दोस्तों